हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों, हम लोग प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं bihar daroga प्रारंभिक परीक्षा 2023, जो कि हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर वन समाप्त कर चुके हैं। आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर दो को करने वाले हैं। दोस्तों, इसमें जो हम लोग प्रैक्टिस सेट करेंगे, इसमें हम लोग 100 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं, जो कि एडिटोरिया बुक से होगा। इसमें हम लोग फुल एक्सप्लेनेशन के साथ प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। तो दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करना ना भूलें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। और दोस्तों, अब से आपको आज से डेली प्रैक्टिस सेट चलाया जाएगा bihar daroga के लिए, तो आप लोग मेरे चैनल पे बने रहिए और आप इसे लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। अगर आपको इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दिए हैं, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, कह रहा है कि अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है। एक का राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री, यानी कि option number B. Option number B हो जाएगा प्रधानमंत्री, यानी कि अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। और संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में तिरसठ के अंतर्गत केंद्र और राज्यों के बीच समन्वय स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के मूल अधिकारों का अंश नहीं है। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की सहभागिता। राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद आपको 43 के अंतर्गत राज्य कर्मचारियों के लिए निर्वाह, मजदूरी, शिष्ट जीवन स्तर आदि का प्रयास करेगा। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद 43 के क 43 के क में उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन में आपको कह रहा है कि भारत में संघीय मंत्री परिषद के सदस्यों की कुल संख्या किससे अधिक नहीं हो सकती है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह परसेंट। इक्यानवेवा संविधान संशोधन 2003 के तहत केंद्र तथा राज्यों में मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या लोकसभा तथा विधानसभा के सदस्यों का पंद्रह परसेंट होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विभाग गृह मंत्रालय के अधीन नहीं है।
चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि विधि कार्य। गृह मन गृह मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले कुछ महत्वपूर्ण विभाग है, वो हम आपको बता देते हैं। एक आपको आंतरिक सुरक्षा विभाग है, एक राजभाषा विभाग है, उसके बाद आपको राज्य विभाग है, सीमा प्रबंधन विभाग है और जम्मू एवं कश्मीर कार्य विभाग है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। कह रहा है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे। पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अनुच्छेद तीन सौ इकसठ। अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के तहत भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं है। ऑप्शन नंबर ए में दे रहा है अनुच्छेद 71 राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित मामले। आपको अनुच्छेद 143 राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय में सलाह लेने की शक्ति और अनुच्छेद दो सौ सत्तावन के तहत संघ सरकार कुछ दशाओं में राज्यों पर नियंत्रण रखती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इसका right answer option number C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है कि किस संविधान संशोधन के तहत मतदान के लिए आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि इकसठवां संविधान संशोधन। इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के उन्नीस सौ नवासी में मतदान के लिए आयु सीमा 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया। और आपका एक ऑप्शन बी में दे रहा है उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया तथा दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र के लिए विधानसभा का उपबंध किया गया। इसका right answer option number A हो जाएगा। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम डेली लेकर आएंगे bihar daroga के लिए, वह आपको सुबह में आपको 9 से 10 बजे के बीच में आपको यह प्रैक्टिस सेट मिलेगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको सात। कह रहा है कि जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे डैश कहा जाता है। सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसे तारांकित प्रश्न कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित है। आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 131। विधान आपको लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए जो सीटों की संख्या है वह आपको चौरासी है तथा अनुसूचित जनजाति के लिए आपको सैंतालीस है। दोनों को जोड़िएगा तो इसका right answer option number B आ जाएगा 131। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। कह रहा है कि विधानसभा में धन विधेयक किसकी पूर्व अनुमति से पेश किया जाता है। नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि राज्यपाल। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस।
कह रहा है कि उपराष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पैंतीस वर्ष। उपराष्ट्रपति बनने की योग्यता जो है वह भारत का नागरिक होना चाहिए, उस पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, राज्यसभा सदस्य निर्वाचित होने के योग्य हो और निर्वाचन के समय कोई लाभ के पद पर नहीं हो। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपको कह रहा है कि मदन मोहन पुंछी आयोग किसके अध्ययन के लिए गठन किया गया था? मदन मोहन पुंछी आयोग किसके अध्ययन के लिए गठन किया गया था? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि केंद्र राज्य संबंध। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, कह रहा है कि निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में से कौन सी एक शीत महासागर धारा नहीं है? बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कुरेशियो धारा। कुरेशियो धारा प्रशांत महासागर की एक गर्म जलधारा है। उसके बाद केनारी जलधारा जो ऑप्शन दे रहा एक, एक में दे रहा है, यह आपको अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है। उसके बाद कैलिफोर्निया धारा जो है प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है और फॉकलैंड धारा जो दे रहा है वह भी आपको एक ठंडी जलधारा है, वह अटलांटिक महासागर की। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह में आपको कह रहा है कि ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदियाँ पूर्ववर्ती नदियाँ है। एक पूर्ववर्ती जल निकास अपवाह की सही परिभाषा निम्नलिखित में से कौन सी हो सकती है? तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जो हिमालय श्रेणी के अस्तित्व में आने से पहले ही विद्यमान था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र की वनस्पति को किस नाम से जाना जाता है? चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मेसोफाइट। मेसोफाइट शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र की वनस्पति है। ऑप्शन ए में दे रहा है ट्रोपोफाइट, यह आपको उष्ण कटिबंधीय जलवायु वाली वनस्पति है। ऑप्शन नंबर बी में दे रहा है जेरोफाइट, यह उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पति है। और ऑप्शन नंबर सी में दे रहा है क्रायोफाइट, यह आपको टुंड्रा एवं शीत प्रधान क्षेत्र की वनस्पति है। इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपको कह रहा है कि निम्न में कौन स्थल रुद्ध देश नहीं है? पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कोलंबिया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में कह रहा है कि संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छः डिग्री चार से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश, जो कि आपका इसका संपूर्ण भारत का संपूर्ण अक्षांशीय विस्तार है। और भारत जो है वह आपको आठ डिग्री आठ डिग्री चार से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात से संतानवे डिग्री दो पाँच पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। इसका right answer option number B हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह में आपको कह रहा है कि जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह अवरोध के कारण मुड़कर टेढ़ी मेढ़ी बहने लगती है, जो कहलाता है। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विसर्भ हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। सत्रह का right answer option number B हो जाएगा, यानी कि विसर्भ। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। कह रहा है कि कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जायद फसल का उदाहरण नहीं है? उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पटसन। पटसन जो है यह आपको जायद फसल का उदाहरण नहीं है। जायद फसल जो है वह आपको मार्च में बोया जाता है और जून में काटा जाता है। खीरा, ककड़ी एवं तरबूज इसके प्रमुख फसलें हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। कह रहा है कि ताप विद्युत परियोजनाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कवास जो गुजरात दे रहा है यह आपका सही है। कोरबा जो दे रहा है यह आपका उत्तर प्रदेश ना होगे छत्तीसगढ़ हो जाएगा। उसके बाद रामकुंडम जो तमिलनाडु दे रहा है यह आपको आंध्र प्रदेश में है। और तलचर कवास जो है वह आपको गुजरात हो जाएगा और तलचर जो आंध्र प्रदेश दे रहा है यह आपको उड़ीसा में हो जाएगा। इसलिए इसका right answer option number C Kawas Gujarat सही है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। कह रहा है कि चंगथंगी और गंजम किस पशु की प्रमुख नस्लें हैं? इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह बकरी की प्रमुख नस्लें हैं। बकरी की प्रमुख नस्लें आपको चंगथंगी, जमुनापारी, सिरोही और गंजम। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी टू में कह रहा है कि आपातनी आपातनी कहाँ का मुख्य जनजातीय समूह है? बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह अरुणाचल प्रदेश का मुख्य जनजातीय समूह है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। कह रहा है कि वह तापमान जिसका पाठ्यांक फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमाने पर समान होता है। तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि माइनस चालीस डिग्री। नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी फोर में कह रहा है कि लंबी दूरी के बेतार संचार के लिए किस तरंग का प्रयोग किया जाता है। चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रेडियो तरंग का उपयोग किया जाता है। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं, इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 25 में आपको कह रहा है कि किसी वस्तु का आवर्धित और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है। 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26। कह रहा है कि अल्फा, बीटा तथा गामा की वेधन शक्ति का आरोही क्रम निम्नलिखित में से कौन है। 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पहले अल्फा, उसके बाद बीटा, उसके बाद गामा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27 में आपको कह रहा है कि दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंगदैर्ध्य कितना होता है। 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उनचालीस सौ एंगस्ट्रॉम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के बीच होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 28। कह रहा है कि लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है। 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि केशिकीय घटना के कारण। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 29। 29 में कह रहा है कि पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समयावधि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। 29 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बढ़ जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 30। कह रहा है कि यदि तांबे के तार को दोगुना बढ़ा दिया जाए तो उसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा। 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 4 गुना हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 31 में आपको कह रहा है कि निम्न में से कौन सी भौतिक राशि की इकाई वही है जो प्रतिबल का है। 31 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दाब। दाब का न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, प्रतिबल का भी हो जाएगा न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, तनाव का हो जाएगा न्यूटन, कार्य का हो जाएगा न्यूटन मीटर और कोणीय संवेग का हो जाएगा केजी मीटर स्क्वायर प्रति सेकेंड। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 32। कह रहा है कि किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक 17 है और द्रव्यमान 36, तो उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या। 32 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 19 हो जाएगा। यानी कि किसी तत्व के न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या होता है द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणु क्रमांक, यानी कि 36 माइनस 17 कीजिएगा, इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कण बच जाता है जब हाइड्रोजन परमाणु अपने इलेक्ट्रॉन को खो देता है। 33 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक प्रोटॉन। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 34।
कह रहा है कि मुद्रालय में प्रयुक्त टाइप के द्वारा किसके एलॉय हैं? मुद्रालय में मुद्र मुद्रणालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके एलॉय हैं? चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको सीसा और एंटीमनी के एलॉय हैं। Option number B right answer हो जाएगा। पैंतीस में कह रहा है कि सीमेंट सामान्यतः किसका मिश्रण होता है? पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट का मिश्रण होता है। नेक्स्ट देखते हैं छत्तीस में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक में विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वाधिक होता है? छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जल का। थर्टी सेवन कह रहा है कि एल्कोहल एवं जल के मिश्रण से जल को अलग किया जा सकता है। सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आसवन के द्वारा। एल्कोहल जल मिश्रण से जल को आसवन के द्वारा अलग किया जा सकता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस में आपको कह रहा है कि सुक्रोज के जल अपघटन से बनता है। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ग्लूकोज और फ्रुक्टोज। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सुक्रोज के जल अपघटन से बनता है ग्लूकोज और fructose, option number B. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कह रहा है कि पेट्रोलियम से लगी आग के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है? उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फोम प्रकार के। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस में आपको मिलान करना है, निम्नलिखित का मिलान करें। चालीस का राइट आंसर बता देते हैं, कॉपर सल्फेट जो है वह आपका हो जाएगा फंगस नाशी, यानी कि एक का तीन हो जाएगा। पेनिसिलिन जो हो जाएगा वह आपको प्रतिजैविक हो जाएगा। यूरिया जो हो जाएगा उर्वरक, और मैलेथा मैलेथायान जो हो जाएगा वह कीटनाशक हो जाएगा, यानी कि right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कह रहा है कि मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र तक कड़वाहट की संवेदना सीमित रहती है? इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पिछला भाग। मनुष्य के जीभ के पिछले यानी कि पश्च भाग में कड़वाहट की संवेदना होती है, जबकि अग्र भाग में मीठे की और पार्श्व किनारे पर खट्टे एवं अग्र छोर और किनारों पर नमकीन स्वाद की संवेदना होती है। इसका right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं फोर्टी टू में आपको कह रहा है कि यूरिया किस में संश्लेषित होता है। बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यकृत में।
क्वेश्चन नंबर 43 में कह रहा है कि उस विटामिन का नाम बताएं जो किसी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। 43 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि विटामिन सी। नेक्स्ट देख लेते हैं 44 कह रहा है कि दूध से दही स्कंदित करने वाला एंजाइम है। 44 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि रेनिन। नेक्स्ट देख लेते हैं 45 में कह रहा है कि निम्नलिखित में किसका हृदय शिरायुक्त होता है। 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मत्स्य का। नेक्स्ट देख लेते हैं, जान लेते हैं कुछ इसके बारे में। मछली में दो कक्षों का हृदय होता है जो रक्त को गिल में पंप करता है और वहां से रक्त शेष शरीर में जाता है। मछली का हृदय शिरायुक्त होता है यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 46 में कह रहा है कि किस प्रक्रिया के द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और उसे और फिर उसे छोड़ती है। 46 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि विसरण। विसरण प्रक्रिया के द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 47 में कह रहा है कि गुणसूत्र किससे बनते हैं। 47 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ए प्लस बी यानी कि डीएनए और प्रोटीन से बनते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 48 में आपको कह रहा है कि कं-, कंजली झील किस राज्य में स्थित है। 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको पंजाब राज्य में स्थित है और यह झील रामसर आर्द्रभूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 49 में आपको कह रहा है कि जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब बना। 49 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 1974 में। जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम 1974 में बना और यह संविधान का एक अनिवार्य भाग है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि द्वितीयक उपभोक्ता होता है। 50 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मांसाहारी। शाकाहारी जो है वह प्राथमिक उपभोक्ता होता है, मांसाहारी द्वितीयक उपभोक्ता और सर्वाहारी वह तृतीय उपभोक्ता होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन आर्द्र भूमि क्षेत्र है? 51 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि चारों जो है आपको आर्द्र भूमि क्षेत्र है। चिल्का झील, केवलादेव उद्यान, भीतरकनिका उद्यान और आपको ऊपरी गंगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 52 में कह रहा है कि वन संरक्षण अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया। 52 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1980 में। वन संरक्षण अधिनियम को 1980 में पारित किया गया तथा इसे 1988 ईस्वी में संशोधित किया गया। और वन स-, वन जीव संरक्षण अधिनियम जो है, वन जीव संरक्षण अधिनियम यह आपको 1972 हो जाएगा।
नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन में कह रहा है कि निकट निकृष्ट मुद्रा निकृष्ट मुद्रा अच्छी मुद्रा को संचालन से बाहर कर देती है, इसका संबंध है। तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ग्रेशम का नियम। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि हृदय योजना के अंतर्गत बिहार के किस एकमात्र शहर का चयन किया गया है। चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि गया का, गया जिला का चयन किया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 55 में कह रहा है कि नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई। पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया था। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई आपको 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को शिवरमन समिति की सिफारिश पर छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 56 में कह रहा है कि आईपीसी किस स्टॉक एक्सचेंज शेयर मूल्य सूचकांक है। आईपीसी किस स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है। छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा option number A Mexico. Question number 57, 57 में कह रहा है कि निम्न में कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। संतावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक और दो यानी कि बिक्री कर और सेवा कर जो है यह आपको अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि निम्न में कौन स्वराज दल के नेता नहीं थे। अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सी राजगोपालाचारी। सी राजगोपालाचारी स्वराज दल के नेता नहीं थे। मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास ने मिलकर आपको 1923 ईस्वी में स्वराज पार्टी की स्थापना की, जिसमें विठ्ठल भाई पटेल एवं श्रीनिवास अयंगर भी शामिल थे। यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 59 में कह रहा है कि किसके प्रयास से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि डी के कर्वे। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको साठ। साठ में कह रहा है कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करना है। नील विद्रोह, संथाल विद्रोह, दक्कन विद्रोह, सिपाही विद्रोह, इन घटनाओं का सही क्रम बताना है। साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पहले संथाल विद्रोह हुआ था जो कि आपको अठारह सौ छप्पन में हुआ था। उसके बाद सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन में, उसके बाद नील विद्रोह जो हुआ था 1860 ईस्वी में, उसके बाद दक्कन विद्रोह अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ था। इसलिए इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ में कह रहा है कि औरंगजेब की 1707 में मृत्यु के बाद मुगल सत्ता किसने संभाली थी। इकसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बहादुर शाह प्रथम ने। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 62।
कह रहा है कि एक खुली प्रतियोगिता, एक खुली प्रतियोगितात्मक परीक्षा के माध्यम से इंडियन सिविल सर्विसेज में भारतीयों के लिए प्रवेश को निम्नलिखित में से किसने संभव बनाया? बासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लॉर्ड डलहौजी ने। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चन्हुदरो। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए इसी तरह हम वीडियो लेकर के आते रहेंगे। और जो भी वैकेंसी आपका आने वाला है bihar daroga का, वह जल्द ही आने वाला है, यानी कि आपको अगर फरवरी में नहीं आ रहा है तो मार्च के फर्स्ट वीक में हंड्रेड परसेंट इसका वैकेंसी आएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, कह रहा है कि निम्नलिखित निम्न में से कौन सी रचना राजशेखर की नहीं है? चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको उपयुक्त में से कोई नहीं। आपका जो रचना दिया हुआ है सभी रचना राजशेखर के द्वारा रचित है। चौंसठ का राइट आंसर जो दे रहा है ऑप्शन नंबर डी दे रहा है, यानी कि कर्पूर मंजरी और काव्य मीमांसा, कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, हरविलास, हरविलास, कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा और बाल रामायण, ये सभी आपको जो है ये आपको ये रचना है राजशेखर की। यहाँ दे रहा है उपयुक्त सभी रचनाएं राजशेखर के द्वारा रचित हैं, या नहीं जो दे रहा है यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, यानी कि सभी रचनाएं जो है वह राजशेखर की है। यानी कि इसका राइट आंसर यहाँ पे होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सभी। ऑप्शन भी इसका गलती दिया है, आप लोग इसको एक बार देख लीजिएगा। कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, हरविलास और बाल रामायण सभी जो है यह आपको राजशेखर की रचना है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, कह रहा है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अठारह सौ संतानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना किया गया था और यह आपको बेलूर में किया गया था और इसकी स्थापना विवेकानंद ने किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स में कह रहा है कि शुंग वंश की राजधानी कहाँ थी? छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विदिशा। शुंग वंश का संस्थापक जो थे वह पुष्यमित्र शुंग थे। इसने एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या की तथा शुंग वंश की स्थापना की। शुंग वंश की राजधानी विदिशा थी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 67 में आपको कह रहा है कि गांधी जी ने किस अधिवेशन में कहा था गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं। सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कराची अधिवेशन। कराची अधिवेशन जो हुआ था 1931 में, जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किस वर्ष की गई थी। अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1936 में, और लखनऊ में किया गया था, लखनऊ में सहजानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 69 में आपको मिलान करना है। मिलान करना है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, मद्रास महाजन सभा, उत्तर प्रदेश किसान सभा और Indian society. East India association, East Indian association की स्थापना अठारह सौ छियासठ में किया गया था, यानी कि एक का चार हो जाएगा। मद्रास महाजन, महाजन सभा अठारह सौ चौरासी, उत्तर प्रदेश किसान सभा उन्नीस सौ अठारह और आपको इंडियन सोसाइटी अठारह सौ बहत्तर, यानी कि एक का चार ऑप्शन बी और सी में दे रहा है और आपको बी का तीन, यानी कि इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर में कह रहा है कि अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि दी थी। सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बीरबल को। अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय एवं राजा की उपाधि दी थी और बीरबल का वास्तविक नाम महेश दास था। नेक्स्ट देख लेते हैं 71 में आपको यह आपको करंट अफेयर्स है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पुराना करंट अफेयर्स है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। 72 में कह रहा है कि भारत के किस राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना की शुरुआत की। बहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर 73 में कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित ससाकावा पुरस्कार 2019 किसे दिया गया। तिहत्तर का right answer option number A, यानी कि पी के मिश्रा। ये भी आपका 74 करंट है, इसका right answer option number B हो जाएगा। देख लीजिएगा जीमेक्स जो होता है वो भारत और जापान के बीच होता है। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि कोविड नाइन्टीन को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा है। 75 का right answer option number D हो जाएगा, हरियाणा। 76 में कह रहा है कि किस राज्य के डल्ले खुरसानी मिर्च को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया। छिहत्तर का right answer option number C हो जाएगा, सिक्किम। क्वेश्चन नंबर 77 इसका राइट आंसर हो जाएगा बॉलीवुड की प्रसिद्ध कॉस्ट्यूम डिजाइनर का अक्टूबर में निधन हो गया, इस, इसका right answer option number A हो जाएगा, भानु अथैया।
78 इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ऐश्वर्या श्रीधर। क्वेश्चन नंबर 79, निम्न भारतीय राज्यों में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य कौन है? उनासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ यानी कि क्रम से हो जाएंगे। 2020 का ऑस्ट्रेलियाई ओपन है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नोवाक जोकोविच। 81 में हाल ही में चर्चा में रहा सूर्यधार झील किस राज्य में है? इक्यासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको उत्तराखंड में है। 82 कह रहा है कि हाल ही में चर्चा में रहा पन्ना टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? बिरासी का right answer option number B हो जाएगा मध्य प्रदेश। 83 नासा ने चंद्रमा पर पहला सेलुलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस कंपनी को चुना है? तिरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नोकिया को। क्वेश्चन नंबर 84, 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर भारत ने किस देश के स्वास्थ्य और शिक्षा से जुड़े 41 एम्बुलेंस और 6 स्कूल बसें दान की? 84 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नेपाल। 85 इसका right answer option number E हो जाएगा यानी कि स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 86, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 2 सीटें हैं। 87 में कह रहा है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रो पैक्स टर्मिनल और रो पैक्स सेवा का उद्घाटन किस राज्य में किया? 87 का right answer option number B हो जाएगा गुजरात। 88 में कह रहा है कि हाल ही में आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? 88 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Hamed Bakayoko. Option number B right answer हो जाएगा। दोस्तों इससे रिलेटेड आप लोग करंट अफेयर्स को एक साल का करंट अफेयर्स आप लोग इसका तैयार कीजिए, यानी कि जनवरी 2000, जनवरी तो नहीं लेकिन अभी आप कम से कम मार्च 2022 से लेकर के आप लोग कंटिन्यू करंट अफेयर्स की तैयारी कर दीजिए मार्च 2022 से। 89 में कह रहा है कि विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? 89 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1 जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सिंगापुर। क्वेश्चन नंबर 891 है कि ए प्रोमाइस्ड लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? 91 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Barack Obama. A promised land. Next देख लेते हैं, भारत के ग्यारहवें मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? 92 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि यशवर्धन सिन्हा। निम्नलिखित में आपको राज्य है और राज्यपाल है जो कि अभी चेंज हो गया होगा, आप लोग इसको देख लीजिएगा। विश्व मृदा दिवस 2020 का थीम क्या था? आप लोग 2022 का देख लीजिएगा, अभी तो 23 का नहीं दिया होगा, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग हेतु भारत ने किस देश के साथ समझौता किया? पंचानवे का right answer option number B हो जाएगा, यानी कि भूटान के साथ। 96 कह रहा है कि वाईफाई की सुविधा प्राप्त करने वाला पाँच सौवां रेलवे स्टेशन कौन है? 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मिदानपुर। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है कि भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया? संतानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मई उन्नीस सौ चौहत्तर में। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंठानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जेनेवा में। 99 कह रहा है कि दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के संघ यानी कि एशियन में कौन सा देश शामिल नहीं है? 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मालदीव जो है इसमें शामिल नहीं है। दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के संघ एशियन का गठन जो है वह 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था और वर्तमान में इसके 10 सदस्य देश है, जिसमें Indonesia, Philippines, Malaysia, Thailand, Singapore, Brunei, Vietnam, Laos, Cambodia और म्यांमार है और इसका मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है। इसका right answer option number C हो जाएगा। और आज का अंतिम क्वेश्चन है कि राधा मोहन कप निम्न में से किस खेल से संबंधित है? हंड्रेड का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको पोलो से संबंधित है। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको बिहार दरोगा प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए था, जो कि यह प्रैक्टिस सेट नंबर दो था। इससे पहले हम लोग एक प्रैक्टिस एक प्रैक्टिस सेट समाप्त कर चुके हैं। अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दी है, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।